आज मैं जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ, ये बंगाली फूड में बहुत ही फेमस रेसिपी है, जिसमें मछली के सिर और पत्ता गोभी का इस्तेमाल किया जाता है कुछ मसालों के साथ। हेलो फ्रेंड्स, जोहार आप सभी को मेरा ट्रीट्स 26 में आप सभी का स्वागत है। मैं शैलजा। ये बिल्कुल ट्रेडिशनल रेसिपी है जो चावल और रोटी के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, बिना किसी देर के इसे बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं एक प्लेट में मैंने पत्ता गोभी और मछली के सिर को लिया हुआ है। तो पत्ता गोभी को मैं पतला काट लूँगी, जैसे हम लोग सब्जी बनाते हैं उसी तरह से आपको इसे पतला काट लेना है। और मछली के सिर को मैं नमक और हल्दी के साथ अच्छे से मैरिनेट कर लूँगी फ्रेंड्स, और इसे मैं फ्राई कर लूँगी। तो इसे मैंने मैरिनेट कर लिया है फ्रेंड्स। अब मैं कढ़ाई गरम करके डाल दूँगी सरसों का तेल। तो तेल गरम हो चुका है। अब मैं मछली के सिर को तल लूँगी। तो इसे करीब मीडियम फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। और फ्राई होने के बाद जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो आप कोई चीज़ से इसे क्रश कर लीजिए, क्योंकि मछली के सिर को हमें क्रश करके ही सब्जी में डालना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई का इस्तेमाल किया है जिसकी तली बहुत डीप नहीं है। तो मैं कढ़ाई को थोड़ा सा तिरछा कर रही हूँ और मछली के सिर को मैं इस तरह से तल ले रही हूँ। आप चाहें तो डीप वाली कढ़ाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसी तरह से जैसा मैंने बताया फ्रेंड्स, इसे 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई कर लेना है। उसके बाद मैं इसे कढ़ाई से निकाल लूँगी और इसी तेल में मैं सब्ज़ी भी बनाऊँगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं मछली फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसे कढ़ाई से निकाल के एक प्लेट में रख ले रही हूँ और जैसा मैंने बताया इसी में मैं सब्ज़ी बनाऊँगी। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें दालचीनी और इलायची, और इलायची को मैंने थोड़ा सा क्रश कर लिया है। उसके बाद मैं डाल रही हूँ दो प्याज जिसे मैंने पतला काट लिया है। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें हरी मिर्चें। तो हरी मिर्चें फ्रेंड्स आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। मैंने इसमें तीन हरी मिर्च डाली है। और प्याज को तब तक भूनना है जब तक कि ये हल्का गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। सॉफ्ट हो जाना चाहिए फ्रेंड्स और हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें पत्ता गोभी जिसे मैंने पतला काट लिया है इस तरह से। तो सारी पत्ता गोभी को मैंने डाल दिया है कढ़ाई में। अब मैं फ्लेम मीडियम पे करके इसे दो से तीन मिनट तक चला लूँगी। और पत्ता गोभी में खुद का पानी भी होता है फ्रेंड्स, इसलिए मैं इसमें पानी डाल करके इसे नहीं पका रही हूँ। बस इसी तरह से आप दो से तीन मिनट तक इसे चलाते रहें। उसके बाद इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच Sabji Masala, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और मैं डाल रही हूँ इसमें नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं फ्रेंड्स, या तो नमक आप सबसे लास्ट में डाल सकते हैं। अगर आपको नमक का अंदाज़ा ना हो तो आप सबसे लास्ट में सब्जी में डालें। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे मसालों को मैंने पत्ता गोभी में अच्छे से मिला लिया है और पाँच मिनट के लिए इसी तरह से आपको सब्जी को चलाते रहना है। उसके बाद मैं डालूँगी एक टमाटर जिसे मैंने काट लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े टमाटर का इस्तेमाल किया है।
और टमाटर डालने के बाद मैं डाल रही हूँ इसमें एक तेज़पत्ता। तेज़पत्ता डालने से सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। और तेज़पत्ता डालने के बाद फिर से इसे मैं चला ले रही हूँ और एक से दो मिनट मैं चला लूँगी इसे। अब मैं इसे ढक्कन ढक करके लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए पका लूँगी फ्रेंड्स। और पानी आपको नहीं डालना है इसमें। तो पंद्रह मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। ये देखिए, पत्ता गोभी में अपना पानी भी होता है फ्रेंड्स, और मैंने टमाटर भी डाला था। तो ये अच्छी तरह से सब्ज़ी जो है पक चुकी है। अब मैं इसमें डालूँगी मछली के सिर, जिसे मैंने क्रश कर लिया था और वीडियो में मैंने पहले ही बताया था। तो आप हाथों से इसे क्रश कर लें या कोई चीज़ से इसे क्रश कर लें फ्रेंड्स। ये देखिए, तो मछली के सिर को इसी तरह से क्रश करके आपको सब्ज़ी में डालना है। अब सारी चीज़ें मिल चुकी हैं। अब फिर से इसे ढक्कन ढक करके हमें लो फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए और पका लेना है। तो उससे पहले मैं डालूँगी इसमें फ़िश मसाला। तो फ़िश मसाला फ्रेंड्स आप कोई भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको फ़िश मसाला ना मिले तो आप आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर इसमें डाल सकते हैं। यहाँ मैंने एक चम्मच फ़िश मसाला डाल दिया है। अब मसाले को मैं सब्ज़ी में अच्छी तरह से मिला लूँगी। और जैसा मैंने बताया था फ्रेंड्स, लो फ्लेम पर ढक्कन ढक करके 10 से 15 मिनट के लिए इसे और पका लेना है। उसके बाद हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। तो ढक्कन मैं ढक दे रही हूँ। यहाँ पर 15 मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स, सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो चुकी है हमारी। लग रही है ना कितनी टेस्टी और यमी। तो बहुत आसान सी रेसिपी है फ्रेंड्स और बिल्कुल नई रेसिपी है। पता नहीं आपने खाया होगा या नहीं, मुझे नहीं पता, लेकिन एक बार आप ज़रूर से ट्राई करें, ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर से बताएं, और अगर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी यम्मी डिलीशियस और नई नई रेसिपीज़ मैं आप लोगों के साथ रोज़ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए bye and thank you for watching.